लद्दाख में भारत चीन सीमा पर दोनों देशों के बीच सोमवार को हुई मुठभेड़ में भारत के 20 सैनिक शहीद हो गए। गौरतलब है कि इससे पहले तीन जवानों के शहीद होने की जानकारी सामने आई थी। भारत चीन के बीच लद्दाख बॉर्डर पर मई की शुरुआत से ही हालत तनावपूर्ण बने हुए हैं। चीनी सैनिकों ने भारत द्वारा तय की गई रेखा को पार कर लिया था और पेंगोंग झील गलवान घाटी के पास आ गए थे। बताया जा रहा है कि दोनों देशों के आर्मी अफसरों के फैसले के बाद जब चीनी सेना ने पीछे जाने से इनकार किया तो हिंसक झड़प हुई और इसी हिंसक झड़प में भारत के 20 जवान मातृभूमि पर अपनी जान न्यौछावर कर शहीद हो गए। इन शहीद जवानों में हैदराबाद के संतोष बाबू, मयूरभंज के नादुराम सोरेन, पटियाला के मनदीप सिंह, गुरदासपुर के सतनाम सिंह, मदुरई के पालानी, पटना के सुनील कुमार, मेरठ के विपुल रॉय, रीवा के दीपक कुमार, बीरभूम के राजेश ओरंग, साहिबगंज के कुंदन कुमार ओझा, कांकेर के गणेश राम, कंधमाल के चंद्रकांत प्रधान, हमीरपुर के अंकुश, संगरूर के गुरविंदर, मनसा के गुरतेज सिंह, भोजपुर के चंदन कुमार, सहरसा के कुंदन कुमार, समस्तीपुर के अमन कुमार, वैशाली के जय किशोर सिंह और ईस्ट सिंहभूमि के गणेश हासंदा शामिल है, जिन्होंने दुश्मनों से लड़ते हुए भारत माता पर अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। हम इन वीर शहीदों को सलाम करते हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.